बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही लाजवाब रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आप लोग रोज़मर्रा के खाने खाकर बोर हो गए हैं तो ये मज़ेदार से चटपटी से राइस प्लेटर आप बनाइएगा, आप लोगों का मुंह का जायका भी बदल जाएगा और बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। आज मैं आप लोगों को सिखाने जा रही हूँ बारबेक्यू राइस प्लेटर। दावतों के लिए तो ये आइडियल रेसिपी है, लेकिन आप इसको रोज़मर्रा के दिनों में भी बना के इंजॉय कर सकते हैं और अपनी फैमिली से तारीफ़ें बटोर सकते हैं, क्योंकि जो भी इस प्लेटर को एक बार खाएगा खाता ही रह जाएगा और आपकी तारीफ़ें भी खूब होंगी। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। तो यहाँ पर हमें चाहिए होगा सबसे पहले चिकन आधा किलो के बराबर। इसको मैंने क्यूब्स में कट करवा लिया था। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे एक अदद प्याज। प्याज को क्या करना है, आपने ग्रेट कर लेना है। अच्छा, इसको हम ग्रेट इसलिए कर रहे हैं, इससे क्या होगा, जो हमारा चिकन है वो ड्राई नहीं होगा, बहुत मॉइस्ट बन के तैयार होगा। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे लाल मिर्च का पाउडर वन एंड हाफ टी स्पून के बराबर, नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून, गरम मसाला ऐड करेंगे वन टीस्पून, ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे इसमें वन टीस्पून, धनिया पाउडर ऐड करेंगे वन एंड हाफ टी स्पून, हल्दी ऐड करेंगे वन टीस्पून, लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे वन टेबलस्पून के बराबर, ज़रदा फूड कलर ऐड करेंगे इसके अंदर वन फोर टीस्पून, दही ऐड करेंगे आधा कप, लेमन जूस ऐड करेंगे वन टेबलस्पून के बराबर। लेमन जूस ना हो आपके पास तो आप लोग इसके अंदर सफ़ेद सिरका भी ऐड कर सकते हैं। अब इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मज़ेदार सा मैरिनेशन हमने कर दिया है। इसके ऊपर इसको रखेंगे आधे घंटे के लिए, काउंटर टॉप पे ही छोड़ दीजिएगा। और अगर आप ज़्यादा देर के लिए रखना चाहते हैं तो आप इसको फ्रिज में रख दीजिएगा। तो बस इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। इसको मैं छोड़ दूंगी साइड पे, क्लिन से कवर करेंगे इसको और बस आधे घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे। अब देखिए आधा घंटा हो चुका है। इसके बाद क्या करेंगे, इसको हम कुक कर लेंगे, पका लेंगे। तो यहाँ पर एक मैंने पैन ले लिया है, इसमें ऐड कर दिया है फोर टेबल स्पून के बराबर ऑयल। उसके बाद सारा चिकन हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। चिकन हमारा बोनलेस है और इतनी देर हमने इसको अच्छे से मैरिनेट भी किया था, तो ये जल्दी पक के तैयार हो जाएगा। तो इसके अंदर मैंने आधा कप पानी ऐड कर दिया है और इसको बस हल्का सा मिक्स करेंगे और मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ देंगे जब तक ये जो पानी है अच्छे से ड्राई नहीं हो जाता। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे इसको पकने में।
तो देखिए हमारा चिकन जो है वो रेडी हो गया, बहुत अच्छे से गल भी चुका है ये। अब बीच में हम जगह बना लेंगे, इसके अंदर रखेंगे एक प्याज का छिलका या फिर आप कोई बाउल भी रख सकते हैं। कोयले का स्मोक दे लेंगे इसको, इससे क्या होगा, बहुत अच्छी इसमें खुशबू आ जाएगी और जायका भी इसका डबल हो जाएगा। तो देखिए स्मोक हो गया है। ये था हमारा फर्स्ट स्टेप। अब सेकंड स्टेप में हमें चाहिए होंगी कुछ वेजिटेबल्स। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है, इसके अंदर ऐड कर दिया है वन टेबल स्पून के बराबर ऑयल। फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून के बराबर। इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इसको फ्राई करेंगे जब तक अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगे। जब हल्का सा कलर आ जाएगा और खुशबू आने लगेगी फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे बंद गोभी एक कप के बराबर, शिमला मिर्च ऐड करेंगे एक कप। दोनों शिमला मिर्च ली है मैंने, लाल भी ली है और हरी भी ली है। बस इसको हमने हल्का सा फ्राई कर लेना है ताकि एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए इसके अंदर और हल्की सी कुक हो जाए। इसको हमने क्रंची ही रखना है। फिर इसके अंदर हम ऐड करेंगे स्वीट कॉर्न एक कप के बराबर, ये ऐड कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम काली मिर्चों का पाउडर वन फोर टीस्पून के बराबर, नमक ऐड करेंगे इसमें वन फोर टीस्पून। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी सोया सॉस वन टेबलस्पून के बराबर। इन तमाम चीज़ों के साथ इन सब्जियों को हाई फ्लेम पे आपने अच्छे से पका लेना है। बस इतना ही कुक करेंगे तो ये सोया सॉस का हल्का सा मॉइस्चर है वो सारा ख़त्म हो जाए और हमारी सब्जियों का कलर भी ख़राब ना हो, तो इस बात का ख्याल रखिएगा। तो देखिए अच्छे से फ्राई हो गई हैं हमारी सब्जियां। अब आखिर में हम ऐड करेंगे इसके अंदर हरी प्याज आधा कप के बराबर। उसका मैंने सफ़ेद और ग्रीन पार्ट दोनों लिया है, इसको भी मिक्स कर लेंगे और ये वेजिटेबल्स हमारी रेडी हो गई हैं। अब आ जाते हैं इसके तीसरे स्टेप की तरफ। तो उसके लिए हमें चाहिए होगा मेयोनीज़ एक कप के बराबर। इसके लिए एक मज़ेदार सा सॉस बना रहे हैं जो इसके साथ सर्व किया जाता है। तो एक कप मेयोनीज़ ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे chilli garlic sauce five tablespoon के बराबर। हॉट सॉस ऐड करेंगे इसमें टू टेबल स्पून। फिर इसके अंदर मैं नमक ऐड करूँगी वन फोर टी स्पून के बराबर। काली मिर्चों का पाउडर ऐड करूँगी वन फोर टी स्पून। अब इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये हमारा बहुत ही मज़ेदार सा चटपटा सा सॉस बन के तैयार हो जाएगा। इसको हम चावलों के साथ सर्व करेंगे।
और इस स्टेज पे अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। लाइक करने से क्या होता है, हमारी थोड़ी सी हौसला अफजाई हो जाती है और एक अच्छा सा कमेंट भी कर सकते हैं आप। अब इसको सर्व करने के लिए मैंने थोड़े से राइस जो थे उसको मैंने बॉईल कर लिया था। तकरीबन आधा किलो चावल मैंने बॉईल कर लिए थे। सर्विंग डिश में हमने पहले एक बेड बना लेना है चावलों का, उसके ऊपर हम वेजिटेबल्स ऐड करेंगे इस तरह से। उसके बाद टॉप पे हमने रखनी है चिकन जो हमने मज़ेदार चटपटी सी बना के रखी थी, और ऊपर से हम डाल देंगे इसके ऊपर सॉस। तो इसको आपने इस तरह से ड्रिज़ल कर देना है। बहुत ही बेहतरीन रेसिपी बन के तैयार होती है। दिखने में जितनी मज़ेदार लग रही है, खाने में उससे भी ज़्यादा मज़ेदार होती है ये। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत पसंद आएगी, मुंह का जायका बदल जाएगा। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको ये रेसिपी। तो इधर मैं आपको दिखा देती हूँ इसका फाइनल लुक। तो ये देखिए, लग रही है ना मज़ेदार, वाकई में बहुत मज़ेदार थी। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से shami kabab की रेसिपी लेकर आई हूँ। रियल shami kabab की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि बिल्कुल ओरिजिनल है। और आज मैं आपको सारे सीक्रेट्स बताऊँगी अच्छे shami kabab बनाने की, अच्छे जूसी रेशेदार shami kabab आप किस तरह से बना सकते हैं। और ये बहुत ही आसानी से घर में बन के तैयार हो जाते हैं। इसको बनाने में आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी इतने रेशेदार ज़बरदस्त कबाब बनके तैयार होंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने प्रेशर कुकर लिया है, इसमें ऐड करेंगे बीफ 500 ग्राम्स के बराबर। प्याज ऐड करेंगे एक अदद, मीडियम साइज़ का प्याज था ये। एक अदद तेज़ पत्ता ऐड करेंगे। अदरक ऐड करेंगे टू टेबलस्पून, मोटा मोटा सा कटा हुआ। लहसुन ऐड करेंगे 10 से 12 जवे लिए हैं मैंने लहसुन के मोटे वाले। दो अदद काली इलायची ऐड कर देंगे। दालचीनी के दो पीस ऐड करेंगे। ज़ीरा ऐड करेंगे वन टेबलस्पून। लौंगे ऐड करेंगे आठ अदद। काली मिर्चें ऐड करेंगे वन टीस्पून के बराबर। साबुत लाल मिर्च ऐड करेंगे दस से पंद्रह अदद। नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून। चने की दाल ऐड करेंगे इसके अंदर 150 ग्राम्स के बराबर है ये। इसको मैंने दो घंटे पहले भिगो दिया था, तो इसके लिए ज़रूरी है आपने इसको ज़्यादा देर के लिए भिगोना है क्योंकि इसको हम गोश्त के साथ ही पका रहे हैं और ये हम बहुत कम टाइम में बना के तैयार करेंगे रेसिपी, इसलिए मैं प्रेशर कुकर का इस्तेमाल कर रही हूँ।
और इसके अंदर ऐड करेंगे तीन ग्लास पानी। उसके बाद हम इसको थोड़ी देर पकने देंगे, ये अच्छे से बॉईल आ जाए इसके अंदर। उसके बाद हम इसके लिड ऑफ़ करेंगे और इस पर हमने सीटी लगा देनी है। तकरीबन आपने पंद्रह से बीस मिनट तक इसको पकाना है लो मीडियम फ्लेम के ऊपर। हाई फ्लेम पे नहीं पकाइएगा इसको, क्योंकि हमें दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से गली हुई चाहिए, तो इसलिए मैंने इसको मीडियम फ्लेम पे कुक किया था। तो देखिए यहाँ पर गोश्त हमारा अच्छी तरीके से गल चुका है और दाल भी गल चुकी है। अब हम क्या करेंगे, जो खड़ा मसाला हमने इसमें ऐड किया था वो हम निकाल लेंगे। जैसे कि तेज़ पत्ता निकाल लिया है मैंने, इलायची निकाल ली है, इसके अंदर से हम निकालेंगे। इसके अलावा दालचीनी के जो पीसेस थे वो निकाल लेंगे, क्योंकि ये पिसने में नहीं आएंगे, इस वजह से हमने इसको निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा हमने ड्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा लिक्विड ही रखेंगे, बस इतना ही इसको ड्राई करेंगे। पाँच मिनट पकाया था। अब हम क्या करेंगे, मदानी ले लेंगे। फ्लेम ऑफ करने के बाद आपने इसको इसकी मदद से पीसना स्टार्ट करना है इस तरह से आपने, या फिर घोटना ले लीजिएगा। अच्छा, यहाँ पर मैं इसका सीक्रेट बता देती हूँ। अच्छे कबाब बनाने का सीक्रेट ये है कि इसका मिक्सचर आपने थोड़ा सा पतला ही रखना है, जितना मैंने रखा था उतना। अब होगा क्या, आपने इसको पीसना स्टार्ट करना है, जैसे जैसे बोटियाँ का रेशा खुलना स्टार्ट होगा ये थोड़ा सा स्टिफ होना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा स्टिफ नहीं होगा, ये थोड़ा सा पतला ही रखना है ताकि आपके कबाब अच्छे जूसी बन के तैयार हों। कुछ इस तरह का इसका मिक्सचर होना चाहिए। तो देखिए ये रेडी हो गया है। अब इसको मैं थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी, क्योंकि अपने आपने ये गरम गरम में ही इसको पीसना है। अगर ये मिक्सचर ठंडा हो गया तो आप इस तरह से इसको नहीं पीस पाएंगे। अब देखिए पिस गया है, थोड़ी देर मैंने इसको रख दिया था ठंडा करने के लिए। ठंडा होने के बाद भी ये थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, ये देखिए इस तरह से। और रेशा आपको देखने से ही नज़र आ रहा होगा कितना शानदार रेशा बनके तैयार हुआ है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे अदरक बारीक कटी हुई फोर टू फाइव टेबल स्पून के बराबर। हरी मिर्चें ऐड करेंगे टू टेबल स्पून बारीक कटी हुई। एक अदद अंडा ऐड करेंगे। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूंगी हरा धनिया और पुदीना बारीक कटा हुआ तकरीबन एक कप के बराबर। अच्छा, इसके अंदर मैंने प्याज नहीं ऐड करी है, कच्ची प्याज नॉर्मली लोग ऐड करते हैं, क्योंकि हम लोग shami kabab जब भी बनाते हैं तो उसको फ्रीज़ ज़रूर करते हैं। तो अगर आपने इसको फ्रीज़ करना है तो आपने इसमें प्याज नहीं ऐड करनी है, और अगर आप इसको फ़ौरन से सर्व करना चाहते हैं तो प्याज ऐड कर दीजिएगा, ये ऑप्शनल है। तो मैंने मैंने तो प्याज ऐड नहीं की है इसके अंदर। तो देखिए इसको मिक्स कर लिया है। मिक्स करने से भी आपको अंदाज़ा होगा कि देखने से कि कितना ये सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है इसका मिक्सचर। इसके मिक्सचर को आपने सॉफ्ट ही रखना है, नहीं तो हो गया होगा क्या, फ्राई होंगे कबाब और फिर अंदर से भी बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई होते हैं और खाने में भी मज़ा नहीं आता है। तो देखिए इस तरह से बस आपने कबाबों को शेप दे लेना है, और आप चाहें तो शेपर भी ले सकते हैं, shami kabab का जो मोल्ड मिलते हैं उससे भी आप शेप दे सकते हैं। तो बस इस तरह से मैं शेप दे लूँगी। उसके बाद इसको हम करेंगे फ्राई। तो यहाँ पर हम इसको करेंगे शैलो फ्राई।
ऑयल मैंने गरम कर लिया था और ये कबाब इतने बेहतरीन बन के तैयार होते हैं, बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। इसको आपने ज़रूर ट्राई करना है और जिस तरह से मैंने आपको बताया है उसी तरीके से सब स्टेप्स को आप फॉलो करेंगे, उतने ही इंग्रेडिएंट्स लीजिएगा जितने मैंने बताए हैं। बस आप स्पाइस लेवल अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रख सकते हैं, मतलब गोश्त का और चने की दाल का रेशो आपने सेम रखना है, बाकी सारी चीज़ें आप लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऐड कर सकते हैं। वो सेम रखेंगे तो आपके भी shami kabab इतने ही अच्छे और शानदार बन के तैयार होंगे। तो देखिए shami kabab हमारे फ्राई हो गए हैं, ये ऊपर से क्रिस्पी होंगे और अंदर से सॉफ्ट और जूसी बन के तैयार होंगे। तो आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और अपना फीडबैक ज़रूर देना है। तो देखिए इसका मैं आपको फाइनल लुक दिखा देती हूँ। ऊपर से क्रिस्पी है, इसकी लेयर हैगी और अंदर से जो देखें आप कितने जूसी मज़ेदार बन के तैयार हुए हैं और इसका आपको रेशा भी दिख रहा होगा। माशाल्लाह से बहुत ही परफेक्ट रेसिपी बन के तैयार हुई थी, आपने ज़रूर ट्राई करना है। तो देखिए इधर मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ ये कितने जूसी बने हैं और उतना सॉफ्ट हैंगे अंदर से।
मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार सी क्रिस्पी fried chicken की रेसिपी लेकर आई हूँ एक नए अंदाज़ में और बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों को ये मैं क्रिस्पी fried chicken बनाना सिखाऊंगी। हर कोई बहुत परफेक्ट तरीके से इसको बना पाएगा और सारी टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूँगी किस तरह से बहुत ही बेहतरीन क्रिस्पी fried chicken आप घर में बना के तैयार कर सकते हैं। और एक बार अगर आप लोग मेरे तरीके से इस तरह से क्रिस्पी fried chicken बना लेंगे ना तो आप लोग मैकडॉनल्ड्स, के एफ सी, कबाब जी सबको भूल जाएंगे, क्योंकि वो बनती ही इतनी मज़ेदार है और बहुत ही आसान है इसको बनाना। और इसको बना के आप लोग अपने बच्चों को, अपने घर वालों को खुश कर सकते हैं और बहुत सारी तारीफ़ें भी ले सकते हैं। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसका सबसे पहला स्टेप ये है कि इसको हमें सिरके वाले पानी में डिप करना है ताकि इसके अंदर से जो भी कुछ एक्स्ट्रा ब्लड हो वो निकल जाए और इसकी वजह से थोड़ी सॉफ्ट और टेंडर भी बन के तैयार होती है। तो ये मैंने एक किलो के बराबर चिकन लिया है। यहाँ पर मैं ड्रम स्टिक्स का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप लोग चाहें तो नॉर्मल चिकन के पीसेस भी ले सकते हैं। तो इसके अंदर मैंने वन टेबलस्पून सिरका ऐड किया है। इसको डिप कर देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए और आधे घंटे बाद क्या करेंगे, इस पानी में से निकालेंगे चिकन को और इसको पैड ड्राई कर लेंगे। आपने अच्छे से इसका पानी खुश्क कर लेना है। उसके बाद करेंगे इसका मैरिनेशन। तो सबसे पहले हम इसके अंदर कट्स लगा लेते हैं ताकि जो हमारा मैरिनेशन है वो अंदर तक जाए। तो मैंने डीप कट्स लगाए हैं और तीन कट्स लगाए हैं सिर्फ। तो सब चिकन के पीसेस पे मैं इसी तरीके से कट्स लगा लूँगी। अब इसको हम मैरिनेट करेंगे। तो सबसे पहले हम ऐड करेंगे इसमें बेकिंग सोडा। तो आपने बेकिंग सोडा ऐड करना है इसमें वन फोर टीस्पून के बराबर। इससे क्या होगा, बहुत टेंडर बन के तैयार होगी हमारी ये जो चिकन है। फिर मैंने इसमें नमक ऐड किया है वन टीस्पून के बराबर। लाल मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून।
कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे वन टीस्पून। आपके पास पेपरिका हो तो वो भी ऐड कर सकते हैं। लहसुन का पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून। लहसुन का पाउडर आपके पास नहीं है तो आप इसमें लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद मैं चिकन पाउडर ऐड कर दूंगी वन टीस्पून। काली मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून। एक अदद अंडा ऐड करेंगे। अब इसके बाद इसको आपने अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अच्छा सा मसाज कर लीजिएगा चिकन के ऊपर ताकि मसाला जो है वो अंदर तक चला जाए। वैसे भी हमने डीप कट्स लगा लिए हैं तो मसाला अच्छे तक अच्छे से अंदर तक चला जाएगा। इसको आपने मैरिनेट करके रखना है दो से तीन घंटे के लिए, चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। अब इसका हम एक बैटर तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने एक कप मैदा लिया है। इसके अंदर ऐड करेंगे हम अदरक का पाउडर वन टीस्पून के बराबर, लहसुन का पाउडर वन टीस्पून, नमक वन टीस्पून ऐड करेंगे, लाल मिर्चों का powder one teaspoon, chicken powder one teaspoon, काली मिर्ची ऐड करेंगे वन टीस्पून। इस सबको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। मिक्स करने के बाद इसके अंदर ऐड करेंगे एक अदद अंडा। तो टोटल हमने दो अंडों का इस्तेमाल किया है इसमें। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। आपने एक स्मूथ सा बैटर बना लेना है। बस थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे, बहुत थिन नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा थिक रखेंगे। तो ये देखिए कुछ इतना थिक होना चाहिए ये। अब इसकी कोटिंग के लिए हमें मैदा चाहिए होगा, लेकिन मैदे के अंदर हम कुछ नहीं इस्तेमाल करेंगे, मतलब कुछ भी नहीं ऐड करेंगे। तो इसके लिए आपको तीन से चार कप मैदा चाहिए होगा, तकरीबन आधा किलो के बराबर। अब चिकन जो था हमारा मैरिनेट हो गया अच्छे से। अब हम क्या करेंगे, एक पीस ले लेंगे इसका, इसको डिप करेंगे हम बैटर के अंदर ताकि बैटर अच्छे से इसके ऊपर लग जाए। इसके बाद मैदे में डाल देंगे इसको और इसकी ब्रेडिंग करेंगे। तो मैदे में रखेंगे और इसको आपने अच्छे तरीके से कोट करना है इस तरह से, और हल्के हाथ से आपने इसको प्रेस करते हुए मिक्स करना है ताकि इसके जो क्रम्स हैं बहुत अच्छे बन के तैयार हों। इसकी हम एक ही कोटिंग करेंगे, उसी के अंदर बहुत अच्छे क्रम्स बन के तैयार हो जाएंगे। बार बार आपको कोटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही पानी में डिप करना है इसको। तो बस इसी तरीके से मैं सबको कोट कर लूँगी, यानी कि इसकी ब्रेडिंग कर लूँगी। और एक्स्ट्रा मैदा आपने इस पे से झाड़ देना है कुछ इस तरह से। तो देखिए कितने अच्छे क्रम्स बन के तैयार हुए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसको फ्राई करेंगे गरम तेल के अंदर। तो आपने इसको गरम तेल में ऐड कर देना है। पहले से तेल गरम करने के लिए रख दीजिएगा। और इसकी फ्राइंग की टाइमिंग है तकरीबन आठ से बारह मिनट तक। अच्छा, जब आप इसको तेल में ऐड करेंगे उसके कुछ सेकंड बाद जब आप देखेंगे कलर आना स्टार्ट हो जाए तब आपने इसको थोड़ा सा टर्न करना है। पहले से मिक्स नहीं कीजिएगा और ज़्यादा मिक्स नहीं करते हैं fried chicken को। तो इस तरीके से आपने इसको फ्राई करना है। मीडियम फ्लेम पे फ्राई कीजिएगा, हाई फ्लेम पे फ्राई नहीं कीजिएगा। तो देखिए कितना ज़बरदस्त सा कलर आ गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से सारी चिकन को मैं फ्राई कर लूँगी।
अब यहाँ पर बात आती है जो इतना सारा मैदा हमारे पास बच जाता है तो इसका क्या किया जाए। अक्सर ये सवाल भी आता है मेरे पास कि इतना सारा बैटर बच गया है, इसकी मैरिनेशन बच गई है, तो इसका क्या करें। तो इसका मैं आज आपको हल बता देती हूँ। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले इसको इस तरह से आपने बिल्कुल और बारीक क्रम्स में तब्दील कर देना है इस मैदे को, क्योंकि काफ़ी सारी क्वान्टिटी में बच के ये तैयार बच जाता है बहुत सारा। तो आपने इस तरह से बारीक कर लेना। यहाँ पर मैं आपको पॉपकॉर्न चिकन बनाना सिखा रही हूँ। आप लोग चाहें तो पोटैटो वेजेस बना सकते हैं, आलू के आप स्लाइसेस कट करें, उसको कोट करके बना लें, वो भी बहुत अच्छे बन जाते हैं। तो यहाँ पर सिंपल मैंने क्या किया था, वो जो मैरिनेशन बचा हुआ था ना, उसी के अंदर थोड़ी सी मिर्च और मसाले ऐड करके और चिकन को मैरिनेट कर दिया है। चिकन के पीसेस ले लिए थे, तकरीबन एक पाव के बराबर हैं, और जो ये हमारे पास बैटर बचा हुआ था उसमें मैंने ऐड कर दिया है। अब क्या करेंगे, जो मैदा था ड्राई हमारे पास, उसके अंदर इसको ऐड कर देंगे। अलग से मैदा डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अंदर हम इसकी ब्रेडिंग कर लेंगे। उसके बाद भी आपके पास ये बच जाता है तो आप इसको वेस्ट नहीं किया करें, कोई भी चीज़ वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने करना क्या है, इसको सिंपल एक शॉपर में डालें या फिर एयर टाइट बॉक्स में डालें, इसको फ्रिज में रख दें, लेकिन इसको एक हफ़्ते के अंदर आप इस्तेमाल कर लें तो दोबारा से भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको डिस्कार्ड नहीं किया करें। इस तरह से क्या होता है, इसका ज़िया भी नहीं होता और चीज़ें आपकी बच जाती हैं तो उसको दूसरी चीज़ों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे आप किसी भी चीज़ की कोटिंग कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से हमारी पॉपकॉर्न चिकन भी बन के तैयार हो जाएगी और जो कि बाज़ार से भी ज़्यादा बहुत अच्छी बन के तैयार होती है। घर में आप थोड़ी सी चिकन से, मतलब एक पाव चिकन से इतनी सारी आप पॉपकॉर्न्स बना सकते हैं। इसको भी हम फ्राई कर लेंगे और इसको भी बस आपने ऑयल में डालना है, तो कुछ देर के लिए छोड़ दीजिएगा। जब हल्का सा कलर आने लगे तब आपने इसको मिक्स करना है और मिक्स करते करते आपने इसको फ्राई कर लेना है ताकि इवन कलर आ जाए। जब इवन कलर आ जाएगा तो इसको आपने निकाल लेना है। और यकीन मानिए एक बार आप इस तरह से fried chicken बनाएंगे ना, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हुए, तो आप लोग बाहर से ख़रीदना भूल जाएंगे, इतनी बेहतरीन बन के ये तैयार होती है। इधर मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ अंदर से इसका लुक। ये पॉपकॉर्न चिकन है जो कि खाने में बेहद मज़ेदार लगती है और बच्चे तो बहुत इंजॉय करते हैं इसको। इसके अलावा fried chicken दिखा देती हूँ करीब से इसका लुक। देखिए हमने एक ही कोटिंग करी थी लेकिन उसके बावजूद कितने अच्छे क्रम्स बन के तैयार हुए हैं और बहुत ही खस्ता बनते हैं, मुँह में जाके छुपते नहीं हैं, बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होते हैं ये। और चिकन भी हमारा कितने अच्छे से गल गया है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो।
आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से पेशावरी namkeen gosht की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार होता है। बहुत कम मसाले जाते हैं इसके अंदर, लेकिन ये बनता बेहद लजीज है। आप लोग इस रेसिपी को बना सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है। इसको बना के आप दावतों पर सर्व कर सकते हैं, अपनी फैमिली के लिए बना सकते हैं और गर्मियों में कम मसाले के खाने बहुत अच्छे लगते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, इसमें ऐड कर देंगे आधा कप के बराबर ऑयल। ऑयल ऐड करने के बाद इसे गर्म होने देंगे। फिर हम इसके अंदर ऐड करेंगे टू टेबल स्पून के बराबर लहसुन अदरक का पेस्ट और उसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे।
बस आपने अच्छे से फ्राई कर लेना है, एक अच्छी सी खुशबू आने लगे जब तक इसको पका लीजिएगा। उसके बाद हम इसके अंदर मटन ऐड करेंगे आधा किलो के बराबर। इसको मैं मटन में बना रही हूँ, आप लोग चाहें तो इसको बीफ में भी बना सकते हैं, दोनों में बहुत अच्छा बनता है। तो बस इसको हम फ्राई करेंगे थोड़ा कलर चेंज होने तक। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे नमक वन टीस्पून के बराबर, काली मिर्चों का पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून, टमाटर ऐड करेंगे तीन अदद, तीन अदद बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, उसको मैंने कट कर लिया था, वो ऐड करेंगे, हल्का सा मिक्स करेंगे और उसके बाद इस पर हम लगाएंगे प्रेशर। अच्छा, इसको मैं बना रही हूँ प्रेशर कुकर में, आप लोग चाहें तो नॉर्मल पतीले में भी बना सकते हैं। प्रेशर कुकर में आधे घंटे में बन के तैयार हो जाता है, नॉर्मल पतीले में आपको लगेंगे तकरीबन 45 मिनट ना। अच्छा, इसके अंदर मैंने एक कप के बराबर पानी ऐड किया है, पानी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड कीजिएगा, बस इतना कि गोश्त गल जाए। इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और एक बॉयल आने देंगे और उसके बाद हम इसको कवर करेंगे। तो देखिए बॉयल आ गया, अब इसको हम कवर करेंगे और इसको मैंने 10 मिनट पकाया था हाई फ्लेम पे, उसके बाद मीडियम फ्लेम पे मैंने कुक किया था इसको 20 मिनट्स के लिए। इसके अंदर गोश्त हमारा अच्छे से गल गया था। तो देखिए गोश्त गल गया है। हल्की आंच पे पकाने से क्या होता है, गोश्त अच्छे से गल जाता है और इसका पानी जो था वो भी सारा एक्स्ट्रा ड्राई हो चुका है। इधर मैं दिखा देती हूँ आपको गोश्त कितना अच्छा गला हुआ है। अब इस स्टेज पे क्या करेंगे, इसको बस हल्का सा भून लेंगे, थोड़ा सा ये भुना हुआ ही अच्छा लगता है और इसके अंदर और ज़्यादा मसाले नहीं जाएंगे। इसके अंदर हम ऐड करेंगे हरी मिर्ची, ये ऑप्शनल हैं, टेस्ट के लिए मैंने ऐड किए हैं टू टेबल स्पून के बराबर। थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे और इसको भून लेंगे। और ये इतने कम मसालों में बहुत ही जायकेदार बनके तैयार होता है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि बनता ही बहुत मज़ेदार है ये। लास्ट में थोड़ा सा मक्खन ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून के बराबर जायके के लिए। वैसे ये मक्खन में ही बनाया जाता है या फिर इसको चर्बी में बनाया जाता है, लेकिन मैंने इसको ऑयल में पकाया है। बस लास्ट में थोड़ा सा इसका टेस्ट एनहांस करने के लिए मक्खन ऐड कर दिया है वन टेबल स्पून के बराबर। उसको भून लेंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद आप इसको सर्व कर सकते हैं नान के साथ, चपाती के साथ, पराठों के साथ, बहुत ही बेहतरीन बन के तैयार होता है। और मैं आपको दिखाऊंगी इसका गोश्त कितना अच्छा बेहतरीन गला हुआ है और ये कम टाइम में भी बन जाता है, ज़्यादा मसाले भी नहीं हैं इसमें और गर्मियों के लिए आइडियल रेसिपी है ये। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक। अब मैं गोश्त तोड़ के दिखा देती हूँ आपको, अंदर से बहुत जूसी और बहुत ही जायकेदार बनता है ये।
ये देखिए, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन से strawberry milk cake की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार होता है। और अगर आप लोग स्ट्रॉबेरी लवर हैं तो इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई करना है, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और बहुत आसान रेसिपी है, बेसिक वाले भी इजीली बना सकते हैं। मतलब जिन लोगों को फ्रॉस्टिंग करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है केक्स वगैरह के ऊपर, तो उनके लिए बहुत आइडियल सी रेसिपी है। इसको बना के आप लोग दावतों में सर्व कर सकते हैं, पार्टीज़ वगैरह में सर्व कर सकते हैं, जो कि सबको बहुत ही पसंद आएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होंगे चार अदद अंडे, जो कि रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। एक बाउल में ऐड कर देंगे और इसके बाद में इसमें ऐड करूँगी चीनी। तो पिसी हुई चीनी ले लीजिएगा, या फिर अगर आपके पास आइसिंग शुगर हो तो आप लोग वो भी ले सकते हैं। 120 ग्राम्स के बराबर है ये। ये इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसको हल्का सा मिक्स करेंगे और मशीन की मदद से हम इसको बीट कर लेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट तक, ताकि ये अच्छे से फॉर्मी हो जाए इसका जो मिक्सचर है। तो आपने इसको बस बीट करते रहना इसी तरह से। तो देखिए कितना फॉर्मी हो गया है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे वनीला एसेंस वन टीस्पून के बराबर। बेकिंग पाउडर ऐड कर दूंगी इसके अंदर वन टीस्पून और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए मिक्स हो गया है। ब्लेड्स हम हटा देंगे इसके। अब इसके अंदर मैं मैदा ऐड करूंगी। तो मैदा है मेरे पास 120 ग्राम्स के बराबर। इसको हमने फोल्ड करना है। तो आधा मैदा मैंने ऐड किया है। हल्के हाथ से आपने ऐड करना है, हल्के हाथ से आपने फोल्ड करना है। तो जब ये मैदा मिक्स हो जाएगा इसके अंदर बहुत अच्छी तरीके से, उसके बाद जो बाकी मैदा हमने बचाया है वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे। उसको इसी तरह से हम फोल्ड कर लेंगे हल्के हाथ से। इसमें कोई लम्स नहीं रहने चाहिए, इस बात का ख्याल रखिएगा। उसके बाद मैं इसके अंदर ऐड करूँगी वन फोर्थ कप के बराबर कुकिंग ऑयल, फिफ्टी ग्राम्स के बराबर है ये। ये हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको हमने फोल्ड कर लेना है। और इधर मैंने बेकिंग पैन जो है वो रेडी रखा है। बेकिंग डिश ले लीजिएगा, जिसके अंदर भी आपको ये केक सर्व करना है उसके अंदर भी बना सकते हैं, चाहें तो पैन में भी बना सकते हैं। तो ये मैंने ली है टेन बाई टेन की डिश है मेरे पास ये, और इसके अंदर ये सारा बैटर जो है मैं डाल दूंगी। नीचे मैंने बटर पेपर लगाया था बस, और ओवन को मैंने प्री हीट करने के लिए रख दिया था दस मिनट पहले वन एटी डिग्री पे, और इसको हम वन एटी डिग्री पे ही बेक करेंगे तकरीबन ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मिनट तक। आगे मैं पतीले की टाइमिंग मेंशन कर दूँगी। तो ये देखिए केक हमारा बेक होकर आ गया है। ट्वेंटी मिनट्स में बहुत अच्छे से बेक हो गया था और काफ़ी सॉफ्ट बेक होकर आया। इसको अब मैं ठंडा करने के लिए छोड़ दूंगी काउंटर टॉप पे ही। अब आ जाते हैं दूसरे स्टेप की तरफ। तो इसके लिए हम इसका मिल्क तैयार कर लेंगे, जिसके लिए हमें दूध चाहिए होगा तीन कप के बराबर। दूध जो है आपका ठंडा होना चाहिए या फिर रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। तो एक बाउल के अंदर मैंने ऐड कर दिया है। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे कंडेंस मिल्क आधा कप के बराबर, या फिर आप लोग अपने टेस्ट के मुताबिक भी ऐड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा अपनी मर्ज़ी के मुताबिक।
और फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी स्ट्रॉबेरी सिरप वन फोर्थ कप के बराबर। अगर आप लोगों के पास ये सिरप नहीं है तो आप लोग स्ट्रॉबेरीज़ को ब्लेंड करके भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। और इसको टेस्ट करने के बाद आप लोग अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो इधर मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो टू टेबल स्पून मैंने और ऐड किया है। इधर केक हमारा ठंडा हो चुका है अच्छी तरीके से, तकरीबन आधा घंटा लगा था इसको ठंडा होने में। और अब इसको हम मोल्ड में से निकाल लेंगे। तो साइडों से हम पहले सबसे पहले इसको लूज़ करेंगे हल्का सा, और नीचे तो हमने बटर पेपर लगाया वही था तो ये ईजीली निकल आएगा। ये देखिए। अब इसको हमने क्या करना है, इसको पलट के इसी के अंदर सेट कर देना है, क्योंकि हम इसी के अंदर इसको सर्व करेंगे। जब ये अच्छे से सेट हो जाएगा तो फिर हम क्या करेंगे, इसको हमें प्रिक करना है। तो यहाँ पर मैंने एक ली है वुडन स्टिक ले ली है। आप लोग चाहें तो फोक की मदद से भी इसको प्रिक कर सकते हैं। बेसिकली इसके अंदर छोटे छोटे से होल करने हैं ताकि इसके अंदर जब हम मिल्क ऐड करें तो वो अंदर तक चला जाए अच्छे से। तो देखिए ये जो मिल्क है वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे, सारा का सारा आपने ऐड कर देना है और चारों तरफ इसी तरह से डालिएगा। और ये ऐड करने के बाद हम साइड पर रख देंगे। अब इसकी हम बना लेते हैं फ्रॉस्टिंग। तो इसके लिए मैंने व्हिपिंग क्री, क्रीम ली है 150 ग्राम्स के बराबर, और अगर आप इसको कप में मेजर करेंगे तो ये थ्री फोर्थ कप के बराबर है। इसको हमने व्हिप करना है अच्छी तरीके से, तीन से चार मिनट में अच्छे से व्हिप्ड हो जाएगी इलेक्ट्रिक बीटर से। तो देखिए थोड़ा हार्ड बीट कीजिएगा इसको। अब इसके बाद इसके अंदर हम स्ट्रॉबेरी सिरप ऐड करेंगे वन फोर्थ कप के बराबर। और स्ट्रॉबेरीज़ ले लिए मैंने, इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था, एक कप स्ट्रॉबेरीज़ हैं तो वो मैं ऐड कर दूंगी। इसको हल्का सा बस मिक्स कर लेंगे, बहुत हल्का सा मिक्स किया। अब इसके बाद मैं स्पैचुला की मदद से इसको मिक्स करूँगी अच्छे से। और आपकी जो अगर क्रीम है बहुत ज़्यादा हार्ड हो गई है तो आप इसको थोड़ा सा लूज़ कर लीजिएगा। वैसे क्रीम के अंदर कोई भी फ्रेश फ्रूट हम ऐड करते हैं तो वो थोड़ा सा अपना पानी रिलीज़ करते हैं, तो इसकी वजह से क्रीम थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाती है। तो ये क्रीम जो है थोड़ी सॉफ्ट होनी चाहिए, देखिए इस तरह से। और अगर आपके पास ना हो तो आप थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं। तो ये जितनी मैंने क्रीम ली थी सारी मैं केक के ऊपर ऐड कर दूँगी और बस ऊपर से हम थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे इसको स्पैचुला की मदद से या फिर नाइफ़ की मदद से। तो अभी बस इसको मैं फैला रही हूँ इसके ऊपर और बस इवन सी एक लेयर बना लेंगे इसकी। तो देखिए मैं नाइफ़ की मदद से इसको हल्का सा बस स्मूथ कर रही हूँ और इस केक के अंदर कोई ज़्यादा स्मूथ करने की ज़रूरत नहीं होती कि डेकोरेशन वगैरह आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कर सकते हैं, इस पर सिरप डाल सकते हैं, स्ट्रॉबेरी के चंक्स वगैरह ऐड कर सकते हैं जैसा आपका दिल चाहे उस तरह से, या फिर इसको आप प्लेन इसी तरह से भी छोड़ सकते हैं।
तो बस यहाँ पर मैंने एक स्पून ले लिया है, उससे मैं एक डिज़ाइन सा बना लूँगी। ये रफली सा डिज़ाइन है, कोई भी बना सकता है, बहुत ईजीली बन जाता है। ये देखिए, बस स्पून की मदद से आपने ज़िगज़ैग इस तरह से एक लाइन सी बना देनी है। कोई भी छोटा स्पून ले लीजिएगा या फिर नाइफ़ की मदद से भी आप इस तरह से कर सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से लाइंस बन गई हैं। अब इन लाइंस के अंदर हम क्या करेंगे, स्ट्रॉबेरी सिरप ऐड कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से आपने ऐड कर देना है। तो बहुत सिंपल सा डिज़ाइन बनाया मैंने, कोई भी बना सकता है बहुत इजीली। और इसको ज़्यादा मैंने फिनिश नहीं किया था, मतलब इसको थोड़ा रफली सा ही मैंने डिज़ाइन किया है, ज़्यादा फिनिश नहीं किया था, तो आराम से कोई भी इसको बना सकता है। ऊपर लास्ट में बस स्ट्रॉबेरी के तीन स्लाइसेस मैंने इसके ऊपर रख दी हैं सेंटर में। अब इसके बाद इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी दो से तीन घंटे के लिए, अच्छे से ठंडा हो जाए। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद ही आपने इसको सर्व करना है, क्योंकि मिल्क केक जो है ठंडे ही सर्व किए जाते हैं। और जब आप इसको एक बार बनाएंगे तो आपका दिल चाहेगा बार बार बनाने का, क्योंकि ये बनता ही इतना मज़ेदार है। और आप इसको खाना स्टार्ट करेंगे तो आपका हाथ नहीं रुकेगा अगर आप स्ट्रॉबेरी लवर हैं तो। मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से बिहारी टिक्के की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको हम सर्व करेंगे मज़ेदार से पूरी पराठे के साथ। परफेक्ट रेसिपी आज आप लोगों को मैं सिखाने जा रही हूँ। इसको आप एक बार बना लेंगे घर में तो बाज़ार से टिक्के ख़रीदने भूल जाएंगे, क्योंकि बनते बहुत मज़ेदार हैं, जूसी और बहुत ही शानदार बन के तैयार होते हैं। इसको बना के आप दावतों पर सर्व कर सकते हैं। ईद आने वाली है तो ईद दावत के लिए आइडियल रेसिपी है और इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने लिए थे चार अदद टिक्का पीस लिए थे, ये तकरीबन डेढ़ किलो के बराबर हैं, थोड़े बड़े साइज़ के लिए थे। तो इसको आपने धो के अच्छे से ड्राई कर लेना है, इसके अंदर पानी नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपने डीप कट्स लगा लेने हैं इस तरह से। तो आपने दोनों साइड पे कट्स लगा लेने हैं। अब इसको हम मैरिनेट करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है लेमन। तो यहाँ पर एक अदद बड़े साइज़ का लेमन जूस ले लेना है आपने, तकरीबन टू टू थ्री टेबल स्पून के बराबर ये होगा। लेमन ना हो तो आप लोग सिरका भी ऐड कर सकते हैं वन टेबल स्पून के बराबर। तो सबसे पहले लेमन जूस इस पर हमने डाल दिया। उसके बाद हम ऐड करेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट तकरीबन डेढ़ टेबल स्पून के बराबर। अब इसके ऊपर हम ऐड करेंगे ज़रदा फूड कलर और रेड कलर है मेरे पास, ये तंदूरी कलर बन के तैयार होगा। इन दोनों को आपने मिक्स कर लेना है। वन फोर वन फोर टी स्पून के बराबर लिया है, यानी कि टोटल जो कलर है हाफ टी स्पून के बराबर है, क्योंकि जो टिक्का होता है वो थोड़ा सा ना खुशनुमा होता है दिखने में, तो आपकी अपनी मर्ज़ी अगर ऐड करना चाहते हैं तो ज़रूर ऐड कीजिएगा। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे दही आधा कप के बराबर। दही जो है आपका बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, इस बात का ख्याल रखिएगा, थोड़ा सा मीठा दही लीजिएगा।
और इसके अंदर हम ऐड करेंगे, अच्छा इसके अंदर जाती है खशखाश पिसी हुई, तो मेरे पास खशखाश नहीं थी और अक्सर लोगों को प्रॉब्लम होती है खशखाश नहीं मिलती उनको अपने घर के पास। तो आपने क्या करना है, उसका ऑल्टरनेट होता है काजू, तो यहाँ पर काजू का पाउडर है मेरे पास, तो वो मैंने ऐड किया है वन टेबल स्पून के बराबर। तो खशखाश की जगह आप लोग ये ऐड कर सकते हैं। अगर खशखाश ऐड करना चाहते हैं तो आप वन टीस्पून खशखाश को पीस लीजिएगा, वो ऐड कर दीजिएगा। अब उसके बाद हमने इसमें ऐड किया है रेड चिली पाउडर, यानी कि लाल मिर्च का powder one and half table spoon के बराबर। ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून। धनिया पाउडर ऐड करेंगे वन एंड हाफ टी स्पून। काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून। गरम मसाला ऐड करेंगे वन टीस्पून। हल्दी पाउडर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। नमक ऐड करेंगे वन टीस्पून। जायफल जावित्री का पाउडर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून। अब इस सबको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छा सा मसाज करेंगे। मसाज करने के बाद आपने इसको रख देना है फ्रिज में तकरीबन दो घंटे के लिए, या फिर आप काउंटर टॉप पे भी छोड़ सकते हैं, और चाहें तो इसको ओवरनाइट भी आप इसको आराम से मैरिनेट कर सकते हैं। असल में ये ईद के लिए बहुत आइडियल रेसिपी है क्योंकि इसको आप मैरिनेट करके रख सकते हैं ओवरनाइट के लिए। उसके बाद जब भी आपको बनाना है बस निकालें, उसको आपने पकाना है। तो बस इसको मैंने अच्छे से मसाला लगा दिया, इसको मैं दो घंटे के लिए छोड़ दूँगी। दो घंटे बाद इसका कुछ इस तरह की सिचुएशन होगी। इसको मैंने कवर कर दिया था क्लिन से। अब इसको हम खोल लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से हो जाएगा। अब इसके बाद इसको हम पका लेंगे। तो इसको हम पकाएंगे तवे के ऊपर या फिर फ्राइंग पैन में आपने पकाना है। तो यहाँ पर मैंने फ्राइंग पैन लिया है बड़े साइज़ का, इसमें मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है तकरीबन टू टेबल स्पून के बराबर। और उसके बाद ये टिक्का की पीस आपने इसके ऊपर सेट कर देना है इस तरह से। आप लोग चाहें तो बड़ी पतीली में भी इसको बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है फ्राइंग पैन या फिर आप तवे पर पकाएँ इसको। तो देखिए इस तरह से आपने बस सेट कर देना है अच्छे से इसको। और उसके बाद क्या करेंगे, जो प्याला था जिसमें ये थे टिक्का के पीस, उसमें जो मसाला लगा हुआ था उसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया था तकरीबन वन फोर्थ कप के बराबर। तो वही सारा हम इसके अंदर समेट के डाल देंगे ताकि मसाला हमारा ज़ाया ना हो। और इसको मैं कवर करके छोड़ दूँगी मीडियम फ्लेम पर तकरीबन आधे घंटे के लिए। अब आ जाते हैं पूरी पराठे की तरफ। तो उसके लिए मैंने मैदा लिया था 500 ग्राम्स के बराबर, यानी कि आधा किलो के बराबर ये मैदा है। कप में मेजर करेंगे तो फोर कप के बराबर है ये। इसमें ऐड करेंगे नमक वन टीस्पून के बराबर, चीनी ऐड करेंगे दानेदार one and half table spoon, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। पाउडर मिल्क ऐड करेंगे इसके अंदर टू टेबल स्पून। अब इस सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एक सॉफ्ट डो बना के तैयार कर लेंगे।
तो देखिए इसको मैंने अच्छे से समेट लिया है और सॉफ्ट डो बनाया है। अब लास्ट में क्या करेंगे, इसको नीट करने के लिए हम ऐड करेंगे इसमें ऑयल तकरीबन थ्री टेबल स्पून के बराबर। ऑयल ऐड करने के बाद आपने इसमें मुक्की लगानी है, इसको गूंदना स्टार्ट करना है। तकरीबन पाँच मिनट लगेंगे इसको अच्छे से गूंदने में और ऑयल सारा इसके अंदर चला जाए जब तक आपने इसको गूंदते रहना है। ये थोड़ा सा चिकना भी हो जाएगा। इस तरह से क्या होता है, पराठे बहुत सॉफ्ट बन के तैयार होते हैं, फ्लेकी बनते हैं, अंदर से सॉफ्ट होते हैं, ऊपर से थोड़े से फ्लेकी होते हैं, तो खाने में बेहद मज़ेदार लगते हैं। तो देखिए ऑयल अच्छा खासा इसके अंदर एब्जॉर्ब हो गया था। आप क्या करेंगे, इसको कवर करके छोड़ देंगे आधे घंटे के लिए और आधे घंटे बाद इसका रेस्टिंग टाइम आधा घंटा था, आधे से एक घंटे आप छोड़ सकते हैं इसको। आधे घंटे बाद इसको निकाल लेंगे। तो देखें डो कितना सॉफ्ट बना है इसका, तो इतना ही सॉफ्ट होना चाहिए इसका डो ना। इसको हल्का सा मैंने नीट किया है। अब इसके बाद इसमें से हम पेड़े निकाल लेंगे। अच्छा पूरी पराठा बनाने के लिए ज़रूरी है आपने इसके पेड़े और इसके आटे को अच्छे से रेस्ट देना है। जितने अच्छे से आप इसको रेस्ट देंगे, आपके जो पूरी पराठे हैं वो बहुत अच्छे बन के तैयार होंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कट कर लिया है। अब इसके मैं बराबर से बना लूँगी पेड़े। तो पेड़े बनाने के लिए हमने यहाँ पे तेल का इस्तेमाल किया है और कोशिश कीजिएगा इसमें सूखे आटे का इस्तेमाल ना किया जाए, तो पूरी पराठा जो है वो तेल से ही बेला भी जाता है इसको, इसके अंदर आपने सूखा आटा इस्तेमाल नहीं करना होता। तो देखिए मैंने तेल की मदद से इसको बना लिया है, पेड़ों को बना लिया। पेड़ों के ऊपर हल्का हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसको छोड़ देंगे आधे घंटे के लिए। आपने छोड़ देना, इसका रेस्टिंग टाइम है। इसको मैं कवर करके छोड़ दूँगी। अब इधर हम अपने तिक्कों को देख लेते हैं। तो यहाँ पर तिक्के जो हैं उसका पानी जो था बहुत अच्छे से ड्राई हो चुका है। इतनी देर में क्या होता है, तिक्के बहुत अच्छे से गल जाते हैं क्योंकि हमने अच्छे से मैरिनेट भी किया हुआ है इसको। तो देखिए ये गल चुके हैं, लेकिन अभी भी हल्का सा इसमें मॉइस्चर बाकी है। तो इसके मॉइस्चर को हमने सुखाने के लिए क्या करना है, इसको टर्न करते करते हम इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। इस स्टेज पे आप आंच थोड़ी सी तेज़ कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं करिएगा, लेकिन हल्की सी तेज़ कर दीजिएगा। इससे क्या होगा कि इस पर एक अच्छा सा कलर भी आ जाएगा और आपने पलटते पलटते इसको ना फ्राई कर लेना है ताकि इसका जो मॉइस्चर है एक्स्ट्रा उसमें से सूख जाए, मतलब मसाला अच्छे से दोनों तरफ से पक जाए। तो इस तरह से बस आपने टर्न करते करते इसको फ्राई कर लेना है। अब जो इस पर हल्का सा ऑयल होगा उसी की मदद से इसके ऊपर कलर भी आ जाएगा कुछ इस तरह से। ये देखिए मैंने एक या दो बार इसको टर्न किया था, बहुत ज़्यादा टर्न नहीं कीजिएगा क्योंकि जब ये गल जाते हैं तो ये टूटना स्टार्ट हो जाते हैं। तो बस आपने हल्के हाथ से इसको टर्न करते हुए इसको फ्राई कर लेना है। जब कलर आ जाएगा तो इसको हम स्मोक दे लेंगे। तो कोयला मैंने दिखाने के लिए पहले से रख दिया था। अब क्या करेंगे, फ्लेम ऑफ करेंगे और कोयले के ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको कवर करके छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। इसको आपने छोड़ देना है। इतने में देख लेते हैं हमारे जो पेड़े हैं उस पर भी रेस्ट आ चुका है। तो इसको आपने आधे घंटे के लिए छोड़ना है। जब आधे घंटे बाद आप इसको उठाएंगे ना तो बहुत आसानी से बिल जाएंगे ये, मतलब बेलना तो नहीं होता, इसको हाथ से आपने बढ़ाना होता है। तो काउंटर टॉप पे पहले आपने ऑयल लगा लेना है।
उसके बाद आपने हाथ की मदद से इस तरह से आपने फैला लेना है इसको। तो ये बहुत आसानी से फैल जाते हैं क्योंकि डो आपका बहुत अच्छा बना हुआ है, बहुत सॉफ्ट हुआ हुआ है और आपने अच्छे से इसको रेस्ट दिया है। तो ये देखिए इस तरह से आपने इसको फैला लेना है। मैं बहुत बड़ी साइज़ की पूरी पराठा नहीं बना रही हूँ क्योंकि मार्केट में जो मिलते हैं तो आपको पता ही है उनके पास बड़ी बड़ी सी कढ़ाइयाँ होती हैं, वो लोग उसमें बना रहे होते हैं। तो आपके पास जिस तरह की कढ़ाई है उसी हिसाब से आपने इसको बेलना है और इस तरह से होल्स बना लेने, क्योंकि हम इसको पूरी की तरह फुलाना नहीं चाहते क्योंकि इसको हम पराठा बना रहे हैं, तो इसलिए आपने इसमें होल करने ज़रूरी हैं ताकि फूले नहीं और ये थोड़ा सा फ्लैट ही शेप में फ्राई होता रहे। तो देखिए तेज़ गरम ऑयल के अंदर आपने इसको फ्राई करना है। पूरी पराठे के लिए ज़रूरी है आपका जो तेल है वो बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए, तब आपने इसको तेल में डालना है और इसको चंद सेकंड लगते हैं फ्राई होने में, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। एक तरफ हल्का सा कलर आ जाए तो आपने इसको टर्न करके फ्राई कर लेना है और इसको सिर्फ 20 सेकंड लगते हैं फ्राई होने में, क्योंकि जब आपका तेल अच्छे से गर्म होता है तो ये पूरी पराठे बहुत जल्दी जल्दी से फ्राई हो जाते हैं। तो देखिए इस तरह से इस पर कलर आ गया, अब इसको हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से मैं सारे पूरी पराठा फ्राई कर लूँगी। ये देखिए अब इसको हम रख लेंगे साइड पे और टिक्का को देख लेते हैं, इसको फाइनल टच हम दे देते हैं। तो फाइनल टच देने के लिए क्या करना है, वैसे तो ये रेडी है, आप लोग चाहें तो इसको एज it is सर्व कर सकते हैं, लेकिन आपने इसको स्मोक वाला फ्लेवर देना है और टच देना है। उसके लिए क्या करना है, आपने तेज़ आंच पे इन पीसेस को आपने इस तरह से सेक लेना है। इससे क्या होगा, इसके ऊपर स्मोकी से एक मार्क्स भी आ जाएंगे, फ्लेवर भी इन्हांस हो जाएगा और दिखने में बेहद खूबसूरत लगेंगे। कोई कह ही नहीं सकेगा इसको आपने पैन में बनाया है या फिर कोयलों पे बनाया। तो, तो इस तरह से हो जाएंगे ये। इसी तरीके से मैं सारे पीसेस को हल्का सा सेक लूँगी और उसके बाद आपने इसको सर्व करना है प्याज के साथ और रायते के साथ इसको हम सर्व कर देंगे। इधर मैं आपको पूरी पराठा दिखा देती हूँ कितना सॉफ्ट ही बन के तैयार हुआ है और ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, इसके अंदर ऑयल बिल्कुल भी नहीं है। तो आपने इस तरह से इसको सर्व करना है। इसको आप इंजॉय कीजिएगा अपनी फैमिली के साथ, चाहे तो मेहमानों के लिए बनाएं या फिर अपनी फैमिली के लिए बनाएं। तो इसी पे आप लोग इस रेसिपी को बनाएं तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, मुझे बताइएगा ज़रूर कैसी लगी ये रेसिपी। और ये बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होते हैं, आप लोगों को बहुत अच्छे लगेंगे, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।